हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो न्यूरा PAATHSHALA EDUCATION और हमारा जो MODERN HISTORY का सीरीज़ चल रहा था उसका ये हमारा नेक्स्ट पार्ट को पार्ट एट रहेगा और इसमें आज हम पूरे फिफ्टी क्वेश्चंस कवर करेंगे। और गाइस, मेरी रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को पूरा एंड तक देखें, क्योंकि इसमें मैंने जितने भी क्वेश्चन कवर किए हैं वो किसी न किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में रिपीटेडली जो है आए हुए हैं। तो ये आपको जो भी, अगर आप कोई PSC का एग्ज़ाम देते हो, एनडीए का एग्ज़ाम देते हो, कोई बैंकिंग का, तो वो आपके जो है एग्ज़ाम में हेल्पफुल रहेगा। क्लियर हो गया? और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करिएगा और साथ-साथ में अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा। ठीक है, तो अब हम आज की वीडियो शुरू कर देते हैं। तो पहला क्वेश्चन है अपने पास, that is which one of the following is considered the Magna Carta of Indian people, कि किसको हम जो है Magna Carta of Indian people consider करते हैं। तो आंसर रहेगा आपका that is Queen Victoria proclamation. Clear हुआ? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, which of the following newspaper was started by Annie Besant, कि एनी बेसेंट के द्वारा कौन सा न्यूज़पेपर चलाया गया। तो आंसर रहेगा न्यू इंडिया। क्लियर हो गया? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास, who among the following, एक minute, who among the following was real founder of Aligarh Muslim University, कि अलीगढ़ यूनि-, मुस्लिम यूनिवर्सिटी के रियल फाउंडर कौन थे। तो वो कौन थे आपके पास, that is Syed Ahmad Khan. Clear हो गया? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, who among the following was the founder of Navavidhan Brahmo Samaj. तो नवाविधान जो है ब्रह्मो समाज के जो है फाउंडर कौन थे, तो वो कौन थे आपका केशव चंद्र सेन। क्लियर हो गया? नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपके पास। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, that is social service league was establish in which year, कि जो सोशल सर्विस लीग थी वो किस साल शुरुआत की गई उसकी, तो वो थी उन्नीस सौ ग्यारह में। क्लियर हो गया? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास, who among the following founded Dev Samaj, कि देव समाज को किसने जो है, अ, उनके फाउंडर कौन थे एक तरह से, तो वो आंसर आपके पास सत्यानंद अग्निहोत्री। ठीक है, तो ये समझ में आ गया आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है आपके पास, that is which of the following event inspire for the formation of Home Rule League, कि होम रूल लीग को किस इवेंट ने इंस्पायर किया था। क्लियर हो गया? तो इसको, इस क्वेश्चन का आंसर है दैट इज वर्ल्ड वॉर, ठीक है, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की वजह से जो है होम रूल लीग क्या हुआ था, इंस्पायर हुआ था। और इस होम रूल लीग के अंदर क्या था हमारे पास कि यहाँ पर हालाँकि ब्रिटेन ही रहेगा लेकिन जो गवर्नमेंट रहेगी वो इंडियन गवर्नमेंट रहेगी। क्लियर हो गया? तो ये चीज़ थी आपके पास। नेक्स्ट देख लेते हैं वो क्या है आपके पास, ये था कि Which of the following leader was not associated with extremist leadership of Indian National Congress? कि इंडियन नेशनल कांग्रेस के एक्सट्रीमिस्ट लीडर कौन से नहीं थे? तो वो थे हमारे पास ए ओ ह्यूम। क्लियर हुआ? दो थे, मॉडरेट थे, एक आपको पता है एक्सट्रीमिस्ट थे। तो एक्सट्रीमिस्ट में से ये जो है लोकमान्य तिलक भी थे, अब अरविंदो घोष भी थे, लाला लाजपत राय भी थी, पर ए ओ ह्यूम नहीं थे। क्लियर हो गया? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन आपके पास है that is which of the following provision is a part of Government of Indian Act of 1990? कि Government of Indian Act 1919 जो था उसका कौन सा प्रोविजन, जो चार ऑप्शन दिए हैं उसमें से कौन सा प्रोविजन उसका पार्ट था? तो वो था transfer of power to Indians, की जो ब्रिटेन के पास पहले पावर थी, तो इसमें जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडियन एक्ट 1919 में कहा गया था कि अब वो उसकी पावर किसको ट्रांसफर कर दी जाएगी, इंडियंस को। क्लियर हो गया। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास that is which viceroy pass the Vernacular Press Act and Arm Act of 1878। तो गाइस याद रखना ये थे लॉर्ड लिटन वाइसरॉय जो थे, उन्होंने वर्मा, वर्माक्यूलर प्रेस एक्ट और आर्म एक्ट ऑफ 1878 पास किया था। लेकिन इस वर्माक्यूलर प्रेस एक्ट के बारे में बता दूं थोड़ा सा कि ये क्या था कि जो, जैसे कि जो न्यूज़पेपर वगैरह जो पब्लिश हुआ करते थे तो उन पे क्या है कुछ पाबंदियां थी। पहली बात है इस, इस एक्ट के अकॉर्डिंग कि पहली बात वो कुछ भी ब्रिटि-, ब्रिटिश गवर्नमेंट के अगेंस्ट में कुछ भी नहीं लिख सकते थे, ठीक है। और अगर वह ऐसा कुछ भी करते, जो भी उन्होंने रूल्स निकाले थे, तो उसके अल्टीमेटली क्या उनके अगेंस्ट में एक्शन लिया जाता था। क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, who was the only viceroy of India to be murdered in office? कि ऐसा कौन सा वाइसरॉय था इंडिया का जो कहाँ पे, अ, अ, डेथ हुई उसकी, दैट इज इन ऑफिस में, तो वो थे लॉर्ड मायो। क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, एक मिनट, हाँ, कहते हैं Azad Hind Fauj was formed in which among the following countries? तो आज़ाद हिंद फौज जो थी वो किस कंट्री में उसकी फॉर्मेशन हुई थी, तो वो थी सिंगापुर। क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब हम, एक मिनट, हम्म, नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास दैट इज, हम्म, देखिए Plassey, which is famous for Battle of Plassey, is located in which among the following current state of India? ठीक है, तो वो क्या था आपके पास, दैट इज जो है वेस्ट बंगाल। ठीक है, कि जो बैटल ऑफ प्लासी हुई थी, क्लियर हो रहा है, तो वो अब आज अगर आज के स-, अ, करंट सिचुएशन में देखें तो वो कहाँ पे वो स्टेट लाई करता है, तो वो है वेस्ट बंगाल में। आई होप क्वेश्चन समझ में आया होगा, उसका आंसर भी आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है आपके पास that is Simon Commission has visited India during the time Of which among the following viceroy. तो जो साइमन कमीशन थी वो किस वॉइसरॉय के समय पर आया था? तो वो था Lord Irwin. Most important question है गाइस, जितने भी क्वेश्चंस मैंने कवर किए हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज़ इन्हें सीरियसली सुनिएगा और जितना हो सके रिपीट करिएगा। क्लियर हो गया? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास that is on which among the following dates execution of Bhagat Singh took place. ठीक है, तो वो थे आपके पास that is March twenty third seven nineteen thirty one. Clear हो गया? नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास that is which among the following event took place immediately before massacre at Jallianwala Bagh. ठीक है, तो क्या कहा गया है कि जो है which among the following event took place immediately before the massacre of, मतलब जलियांवाला बाग इवेंट होने से पहले कौन सा इवेंट हुआ था? तो वो था pass of Rowlatt Act. Clear हो गया कि जलियांवाला बाग जो आपको पता है हत्याकांड जो हुआ था उससे पहले क्या हुआ था इवेंट, तो वो था पास से passage of passage of Rowlatt Act. Clear हो गया? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास that is who among the following played a dominant role in establishment of All India Trade Union Congress की All India Trade Union Congress जो थी उसको एस्टैब्लिश करने के लिए किसने बहुत ज़्यादा अच्छी मतलब कह सकते हैं महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। ठीक है, वो कौन थे? लाला लाजपत राय। क्लियर हो गया? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास that is which of the following was primary objective of Cripps mission. कि क्रिप मिशन का प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या था? तो उनका था that is to pursue the Indian leader to support the British war efforts. क्या था कि उसमें ये था कि जो इंडियन लीडर्स हैं वो ब्रिटिशर्स को क्या करें, उनकी वार में उनको सपोर्ट करें। क्लियर हो गया? तो ये था प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्रिप मिशन का। I hope समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास that is which Bengali writer suggested the adoption of Hindi as Indian national leader. कि बंगाली राइटर कौन से बंगाली राइटर थे जिन्होंने हिंदी को एज अ जो है इंडियन नेशनल लैंग्वेज को सिलेक्ट करने के लिए, अडॉप्ट करने के लिए सजेशन दिया था, तो वो कौन से थे? वो थे आपके पास भूदेव मुखर्जी। क्लियर हो गया? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है that is जो है the battle of Plassey was fought in, कि बैटल ऑफ प्लासी कब लड़ी गई? तो वो थी आपके पास that is 1757, option A. Clear हो गया? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वो आपके पास है ये है त्रिपिटाकास आर सेक्रेड बुक ऑफ, किस, ये जो त्रिपिटाकास जो बुक थी वो किसकी पवित्र बुक है? तो वो है बुद्धिस्ट की। क्लियर हो गया? नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट आपके पास है That is the treaty of Srirangapatnam was signed between Tipu Sultan and, कि जो श्री रंगपट्टनम ट्रीटी जो थी, ट्रीटी ऑफ श्रीरंगपट्टनम, वो किस किस बीच में, किस किस के बीच में हुई थी? एक तो टीपू सुल्तान और दूसरा कौन सा था? कॉर्नवालिस। क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है that is the system of competition exam, ठीक है, competitive exam of civil service was accepted in the, in the principle in the year, ठीक है, जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम जो सिविल सर्विस का, uh, जो सिस्टम था वो कब, uh, एक्सेप्ट कर लिया गया? तो वो था 1853 में। देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अगर सिविल सर्विस के एग्जाम के लिए आप तैयारी कर रहे हैं तो इस तरह की तो नॉलेज आपको होनी होनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है that is in which year Archaeological Survey of India was made a permanent body, कि Archaeological Survey, uh, Survey of India को कब एक परमानेंट बॉडी बना दिया गया? तो ये था 1906 में। क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास that is Azad Hind Fauj was formed in which among the following countries, जो आज़ाद हिंद फौज थी वो किस जो है, अ, कंट्री में, अ, जो है फॉर्म्ड की गई थी? वो थी सिंगापुर में, ठीक है। I hope शायद ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है बट कोई बात नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास that is who among the following is known as known to have founded the Academy Association, ठीक है, किसको मतलब किसको जो है या फिर कौन अकेडमी एसोसिएशन के लिए की फॉर्मेशन के लिए जाना जाता है? तो वो थे हेनरी विवियन डिरोजियो। क्लियर हो गया, तो ये आपके पास है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि the Chaura Chauri incident paved the way for end of which among the following movement, कि चौरा चौरी जो इंसिडेंट हुआ था, ठीक है, तो उसके, उसकी वजह से कौन सा मूवमेंट था जिसका अंत हो गया एक तरह से कह सकते हो, तो वो था आपका नॉन कॉपरेशन मूवमेंट। क्लियर हो गया। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास that is who among the following leader join Gandhi ji in the in the Champ-, Champaran Satyagraha held on April 10 1917। Clear हो गया कि उसने बोला हुआ है कि यहाँ पे कौन सा लीडर था जिन्होंने महात्मा गांधी जी को चंपारण सत्याग्रह में क्या किया था, ज्वाइन किया था, कब, अप्रैल 10 1917 को, तो वो थे आपके पास राजेंद्र प्रसाद। क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास that is who among the following was nominated as first satyagrahi by Mahatma Gandhi for individual satyagraha of 1940, कि ऐसा कौन सा आप कह सकते हो सत्याग्रही था जिसे महात्मा गांधी जी ने नॉमिनेट किया था एज इंडिविजुअल, ठीक है, फॉर इंडिविजुअल सत्याग्रह ऑफ 1940।
ठीक है, तो वो कौन थे आपके पास? That was Vinoba Bhave. Clear हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास that is in which of the following language was the Ghadar general journal was first publish. ठीक है, जो गदर जर्नल थी वो पहली बार किस लैंग्वेज में पब्लिश की गई? ठीक है, तो वो थी आपके पास उर्दू में। ठीक है, तो गाइज इस तरह के क्वेश्चंस तो आपके पास जो है बहुत इजी है, ऐसा नहीं है। तो आप जितनी बार इन्हें रिपीट करोगे आपको किसी कोई भी कॉम्पिटिटिव exam दोगे तो इसमें से कोई ना कोई क्वेश्चन आपको मिल ही जाएगा। तो मैंने काफ़ी पार्ट्स इससे पहले कवर किए हुए हैं। ठीक है, तो ये अगर आठवां पार्ट है तो मैंने पहले सात पार्ट कवर कर रखे हैं, तो मेरी रिक्वेस्ट है कि आप उन पर विजिट करें, उन्हें भी एक बार रिपीट करें। ठीक है, तो अभी जो भी आपके पास इस लॉकडाउन के बाद जब भी आपके exam होंगे तो आपको काफ़ी हेल्प हो जाएगी। क्लियर हो गया। तो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, who among the following played a dominant role in establishment of All India Trade जो है यूनियन कांग्रेस, तो वो थे लाला लाजपत राय। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, ये है आपके पास, I think ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है तो इसे रहने देते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास that is, हाँ ये सही है, ये नहीं हुआ है। Who among the following was not included in the Ashta Pradhan of Shivaji. ठीक है, कि आस्था प्रधान जो थी जो है शिवाजी की, तो उसमें कौन इंक्लूड नहीं था, तो वो था आपके पास वकील। ठीक है, वकील नहीं इंक्लूड थे। क्लियर हो गया। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट आपके पास है आप जो है Magna Carta of western education system in India. ठीक है, कि जो है वेस्टर्न एजुकेशन सिस्टम का मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है, आप कह सकते हैं किसे, कौन था, वो था वुड डिस्पैच 1854। क्लियर हो गया, मोस्ट इंपॉर्टेंट है गाइस। ठीक है, तो आप इसे एक बार पढ़ लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है। नेक्स्ट क्वेश्चन है who among the following is known as father of Muslim renaissance in Bengal, कि मतलब क्या है, जो है उद्गम कह सकते हो। ठीक है, कि मुस्लिमों का जो है रेनेसेंस को हिंदी में I think उद्गम ही कहते हैं। ठीक है, तो उसका फादर किसे किसे कहा जाता है, ठीक है, फादर उसे किसे कहा जाता है, तो वो थे नवाब अब्दुल लतीफ़ खान। क्लियर हो गया। तो जो है फादर ऑफ मुस्लिम रेनेसेंस जो है इन बंगाल किसे कहा जाता है, वो थे नवाब जो है अब्दुल लतीफ़ खान। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास that is the founder of Satya Shodhak Samaj was, तो वो कौन थे, सत्य शोधक समाज के जो है फाउंडर कौन थे? वो थे ज्योतिबा फुले। गाइस मैं कोशिश करती हूँ कि आपके लिए जो है जितनी भी, अ, स्टेटमेंट्स हैं उन्हें हिंदी में ट्रांसलेट कर सकूँ, ताकि अगर कोई हिंदी वाले स्टूडेंट्स हैं और वो भी इसे वॉच कर रहे हैं तो उनको परेशानी ना आए, ठीक है। अगर इसके बाद भी आपको परेशानी आती है तो प्लीज़ मुझे बता दीजिएगा, तो मैं, आप कमेंट कर सकते हो मुझे, तो फिर मैं थोड़ा सा उस उनके लिए और थोड़ी सी जो है प्रैक्टिस करूँगी ताकि हिंदी के बच्चों को ज़्यादा परेशानी ना आए मेरी वजह से, ठीक है। तो नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट आपके पास first president of, of the Indian Home Rule League 1960 was, कि देख कि होम रूल लीग जो थी, इंडियन होम रूल लीग, उसके पहले प्रेसिडेंट कौन थे? तो वो थे, अ, जो है जोसेफ, अ, जो है पेपिस्ता, ठीक है। तो ये आपके पास ऑप्शन ए है। क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है that is the Congress is in reality a civil war without arm, the above statement was made by, कि कांग्रेस जो है वो सच्ची में उन्होंने क्या है, उन्होंने सिविल वार की है विदाउट आर्म, तो ऐसी स्टेटमेंट किसने पास की है? तो समझ में आ रहा है, वो थे सर सैयद अहमद खान ने ऐसी स्टेटमेंट पास की थी कि the Congress is in reality a civil war without arm. Clear हो गया। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास that is Who among the following had founded Central Hindu College at Varanasi, which was later converted into Banaras Hindu University? ठीक है, कि वो बोलता है कि सेंट्रल हिंदू कॉलेज जो, अ, जो है उसके फाउंडर एट वाराणसी, जो वाराणसी में सेंट्रल हिंदू कॉलेज था उसके रियल फाउंडर कौन थे, मतलब फाउंडर कौन थे जो बाद में किसमें कन्वर्ट कर दिया गया, बनारस हिंदू जो है यूनिवर्सिटी। क्लियर हो गया, क्वेश्चन समझ में आया। तो वो थे, अ, जो है मदन मोहन मालवीया। क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास that is the battle of Chilianwala was a part of, ठीक है। देखिए गाइस बहुत, अ, कम ही लोगों ने सुना होगा, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जितना हो सके आप इस क्वेश्चन को पढ़िए, ठीक है, क्योंकि वैसे तो सबने एंग्लो मराठा वार, एंग्लो, अ, जो है, अ, जो है कार्नेटिक वार है, फ्रेंच वार है, सिख वार है, ये पढ़ी होंगी, ठीक है, लेकिन ये टर्म बहुत मुश्किल से पढ़ने को मिलती है, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस तरह का क्वेश्चन आ जाए तो आपसे ना छूटे। मैं फिर बोल रही हूँ, जितने क्वेश्चन में दिए हैं उसको एक दो बार देखोगे तो आपको सारे मतलब, अ, जो है क्वेश्चंस रिवाइज हो जाएँगे। तो देख इसका आंसर जो होगा that is Anglo Sikh war, ठीक है, कि जो आपका बैटल ऑफ चिलियनवाला जो था वो किसका पार्ट था, एंग्लो सिख वार का था। क्लियर हो गया। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन। नेक्स्ट आपके पास है who represent, who represented India in second round table conference, कि सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में को किसने रिप्रेजेंट किया था, तो वो कौन थे, Mahatma Gandhi ji. Guys most important question है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, कोई जनरल सा भी अगर पेपर है ना तो उसमें वो पूछ सकते हैं आराम से क्वेश्चन। क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है for reforms in which among the following जो है हार्टॉग कमीशन वॉज एस्टैब्लिश। ये जो हार्टॉग कमीशन जो थी वो किसके लिए बनाई गई थी आप कह सकते हो, तो वो उसका पर्पस था एजुकेशन में कितना इम्प्रूवमेंट हो रहा है उसके पर्पस से ये बनाया गया था। क्लियर हो गया। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट आपके पास है क्वेश्चन, वो है अच्छा, who was the prime minister of England when Simon Commission came to India to review the work, uh, working of Government of Indian Act 1919, कि जब साइमन कमीशन आया था, ठीक है, किसके रिव्यू करने के लिए, गवर्नमेंट ऑफ इंडियन एक्ट 1919 को, उसके कामकाज को, तो उस टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन थे, समझ में आ रहा है? तो ये आपको पता होने चाहिए, वो थे स्टैनले, अ, जो है बेलविन। क्लियर हो गया, कौन थे? स्टैनले, अ, जो है बेलविन। क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, that is which among the following is not a work of Rabindranath Tagore. तो देखिए इसमें बोला हुआ है इन चार ऑप्शन में से कौन सा रविंद्रनाथ टैगोर का काम नहीं है। तो पहला है द गार्डनर, फिर है गीतांजलि, फिर है किंग ऑफ डार्क चैम्बर। अच्छा गाय याद रखिएगा तीनों ही उनके काम है, तो आंसर क्या आएगा, all of the above are working of Rabindranath Tagore. Clear हो गया। नेक्स्ट देख लेते हैं, इससे आपको तीन ये भी याद हो जाएंगे कि उन्होंने कौन-कौन से, अ, जो है काम किए हैं। क्लियर हो गया, तो ये तीनों ही हैं उनके। तो नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट आपके पास है, अ, हाँ, who among the following gave, who among the following gave communal award. ठीक है, तो ये तो पता ही होगा आपको वो कौन है, रामसे मैकडोनल्ड। ठीक है, क्लियर हो गया। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट आपके पास है कि during which era the Agra canal was finished, कि आगरा कैनाल जो थी वो कब ख़त्म हुई, कि, तो किसके टाइम पे आप कह सकते हो, तो वो थे ब्रिटिश पीरियड में। क्लियर हो गया। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आज का लास्ट क्वेश्चन है गाइस, तो वो है आपके पास विच, इन विच ईयर जो है Calcutta flag designed by Sachindra Prasad, Sachidananda Prasad Bose. ठीक है, सच्चिदानंद प्रसाद बोस के द्वारा जो है, अ, जो है किस साल में जो है आप कह सकते हो फ्लैग डिजाइन किया गया। ठीक है, तो इन कोलकाता में, तो वो था आपके पास 1907 में। ये आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन था। गाइस मैं रिक्वेस्ट कर रही हूँ फिर से, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ इसे लाइक करना ना भूलें और जितना हो सके अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, उन्हें कहें ये चैनल सब्सक्राइब करने के लिए, ताकि हमारा जो एक टारगेट है 1000 सब्सक्राइबर का वो हम अचीव कर सके। तो इसके साथ साथ मैं जो है बाकी टीचर्स भी, बाकी टीचर्स को हायर करके मैं आपको ऑनलाइन क्लासेस प्रोवाइड कर सकती हूँ। ठीक है, तो प्लीज़ इस टारगेट को अचीव करने में मेरी हेल्प करें and thank you to all.